जैसी राम, राम राम नमस्कार, एजुकेशन सिस्टम बिहार में आपका स्वागत है आज के सुडियो में बिहार एस्टेट कम्प्यूटर सैंस के कोश्चन पेपर देख रहे हैं पिछले वुडियो में 127 तक के कोश्चन देख चुके हैं आप लोग को इस चैनल के माध्यम से कई सेट देखने को मिलेंगे इसमें बिहार एस्टेट कम्प्यूटर सैंस का इसके लबे जो उनलेन हुए हैं, इसके लाभे जो OMR प्रिक्षा हुए हैं स्टेट का इसके लाब अन्य राज का और इसके लाब अन्य राज में जैसे दिली हर्याना यहां तक की राजस्थान इसके लाब के BS and BS के question paper तो ये सब आप लोग को इस channel के माध्यम से देखने को मिलेंगे कई set हो जाते हैं तो लगभग आप लोग आसा रखें तो अगर 20 set हो जाते हैं तो 2000 करीमे question paper और इससे अधिक question paper देखने को मिल सकते हैं question देखने को मिल सकते हैं कुलमिलाकरम अन्य MCQ भी जो महतपूर्ण question MCQ भी इस channel के माध्यम से दी जाती रहेगी तो आप लोग इस channel को subscribe करना न भूलें और आप लोग सबसे पहले ये question देख लें 117 तक question देख चुके हैं तो इसका answer आप लोग बता सकते हैं computer में 1 और 0 द्वारा system software उदारन है तो किसका उदारन है system software किसका उदारन है तो इसका answer ये दिया गया था A और B अब आगे बढ़ते हैं आज की question देखते हैं 117 तक देख चुके हैं knowledge discovery ये उन data mining किस से संबंधी थे बताया ज़रा है knowledge discovery and data mining are associated हुई थे तो इसका answer क्या होगा तो data base से संबंधीत है अब आगे देख लेते हैं इसका answer क्या होगा 119 में ये बताया ज़रा है analytic किसे संबंधीत है analytic किसे संबंधीत है किसे related है तो इसका answer क्या होगा तो इसका answer ERP हो जाएगा अब आगे देख लेते हैं क्या बताज़ रहा है 130 में Hadoop Eom MapReduce किसे संब्धित है ये भी question महतपूर्ण है Hadoop और MapReduce किसे related है तो इसका answer तो ये दिया गया है Java दिया गया है answer की में जो BSEV की answer की में Java दिया गया है और आप लो जानते हैं जो Hadoop की बात करें तो ये big data है और अगर आप लो ये भी जानते हैं BPC में D option भी होंगे अर्था जो X से अधिक D में और E में क्या रहेंगे कोई नहीं तो ये बाते हैं तो आप लोग को दिकत नहीं होगी वैसे आप लोग भी इसका answer comment में बताएं अब आगे देख लेते हैं जो कि ये confusion भरा question रहा 130 तो इसका answer आप लोग दें इस option के साथ दें 130 के option के साथ दें क्या आप लोग को लगता है और आप लोग देख सकते हैं 131 में DICE program का pictorial representation है आप लोग देख रहोंगे इसका मतलब क्या है DICE is a pictorial representation of a program प्रोग्राम का pictorial representation को क्या कहते हैं फलो चार्ट अब आगे देख लेते हैं क्या बताया जा रहा है inheritance क्या reflects करता है तो क्या होगा inheritance reflects association अब आगे देख लेते हैं EDI एक परकार का DICE है EDI is a kind of program तो इसका अंसर आप लो प्रोग्राम लगा देंगे अब आगे देख लेते हैं 134 में दिया गया है तो इसका अंसर क्या होगा 134 में देख लेते हैं आप लोग देख लिजिए readline.readline तो ये input syntax for Java अब आगे देख लेते हैं Python का ये भी question रहा तो इसमें देख सकते हैं Python एक वर पूछा गया Python क्या है तो programming language है और ये भी Python के question उसमें भी दिये गे थे 18 September के question paper में भी ये online question paper जो हुआ था आयोजीत उसका है अब आगे देख लेते हैं आप लो 136 का क्या होगा टराइकेच देखते ही आप लो जानते ही हैं लगा देंगे exception handling जावाब में दिया गया है टराइकेच अब आगे देख लेते हैं Ethernet के बारे में बता गया है Ethernet के बारे में तो NAC और ये पूछी दिया जाए देख लेते हैं NAC आप लो देख लिए हैं इसमें आगे भी बातें करते रहेंगे और यहाँ पर जो आप लोग को देखने को मिलेगा 138 में कुछ नहीं देखना है फाइल भी वह इसे दे दिया गया है अलग से फाइल देखते ही आप लो लगा सकते हैं टांसफर फाइल तांसफर फाइल देखते ही फाइल टांसफर पोटोकोल लगा सकते हैं DICE is used to transfer files from one computer to another computer DICE का उप्योग फाइल को एक computer से दूसरे computer में transfer करने के लिए करते हैं तो FTP हो जाएगा अब आगे देख लेते हैं क्या है इसमें दिया गया है तो आप लोग देख लें जो mail के send और receive की बातें की गई है DICE का उपयोग mail send और receive करने के लिए उपयोग करते हैं DICE is used to send and receive mail तो mail के send और receive के लिए क्या उपयोग करते हैं email दिया गया है अब आगे देख लेते हैं protocol की बात करें तो आप लोग बताएं अब आगे देख लेते हैं यहाँ पर आप लोग देखें simple mail transfer protocol अब आगे देख लेजी आप लोग HTML का अर्थ HTML का अर्थ के बारे में बताएं तो HTML का अर्थ क्या होता है Hypertext Markup Language यह आप लोग जानते ही हैं अब आगे देख लेते हैं 141 में क्या दिया गया है TCP IP के बारे में तो TCP IP क्या है TCP IP protocol है आप लोग जानते हैं TCP और UDP की बात करें TCP जो कि यह सभी किस लेर पर है तो टांस्पोर्ट लेर पर है और TCP TCP की बात करें तो यह connection oriented है connection oriented और UDP की बात करें तो connection less है और इसे ही आप लोग जान सकते हैं और FTP की बात करें या फिर जो सबसे पहले network layer में देख लेते हैं कौन-कौन है तो network layer में IP हो जगा IP होगा ARP होगा address resolution protocol और IP से Mac में और इसकलाब है IP में ही IP B4 और B6 भी है और इसकलाब है RIP होगा तो यह सब network का है और application protocol की बात करें तो application में होगा HTTP तो HTTP होगा FTP होगा यह सब है और इसकलाब है जो और B है आगे बातें करते रहेंगे और URL का Earth बातें करें तो URL का Earth क्या होगा तो uniform resource locator हो जाएगा uniform resource locator हो जाएगा अब आगे देख लेते हैं और यहाँ पर क्या दिया गया है algebra of logic is termed edge तो B BSEB का answer में दिया गया है यह दिया गया है और बहुत सारे जो अभिरती उस समय की बात करें तो यह कुछ अभिरती की बात करें बहुत सारे नहीं कर सकते कुछ अभिरती यह मानते हैं आप लोग confusion भराई इस question का answer आप लो comment करना न भोलें अब आगे देख लेते हैं इसमें इसका answer तो BSEB के द्वारा यह दिया गया है C दिया गया है BSEB द्वारा क्या दिया गया है C दिया गया है तो इसको आप लोग को comment करने है C दिया गया है BSEB द्वारा C दिया गया है C अब आगे देख लेते हैं termed as c ही answer देखने को मिला है net पर भी अब आगे देख लिजिए boolean यहाँ पर देख लेते हैं boolean algebra can be used इसमें क्या दिया जाएगा तो इसका answer है boolean algebra can be used यह होगा यह होगा इसका answer designing of the digital computers designing of the digital computers अब आगे देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया है यह dice value is represented by a boolean expression तो boolean value हो जाएगा 146 question आप लो देख लोंगे boolean expressions के विहित रूप क्या है विहित मतलब canonical forms of boolean expressions तो क्या होगा इसका answer तो इसका answer bsev द्वारा दिया गया है यह होगा और आप लो जानते हैं mean term और max term के बारे में mean term sum of जो sum of जो product और product of sum इसके बारे में आप लो जानते ही हैं kmap में तो इस पर जएदा भी बातें नहीं करेंगे boolean expression के बारे में आगे बातें करेंगे अब आगे देख लीजे आप लो 147 में क्या दिया गया है और 147 में दिया गया है the logic gate that provides the logic gate that provides high output for same input same input के लिए high output के बारे में बताया जा रहा है same input same input मतलब 0 0 हो गया 1 1 हो गया same input हुआ और इसके लिए high output मतलब 1 1 पराप्त होना तो ये क्या हो सकता है जिसा कि अपनों जानते हैं similar की case में दो बातें बनती है या तो ये बनता है या फिर या ये बनता है same की बातें हो high output पराप्त हो यदि same रहने पर तो ये हो जाएगा इसका answer अगर low output की बातें की जाती तो ये होता same रहने पर low low output तो ये होता अब आगे देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया है 140 में 140 में दिया गया है 140 आप लोग देख रहोंगे a पलस a b तो ये हो जाएगा इसका answer यही होगा इसका answer यहाँ पर a को मन लेंगे 1 पलस b करेंगे 1 पलस b 1 होता है यहाँ पर भी दिया गया a पलस 1 क्या होता है तो 1 होता है आगे आप लोग दिखा देते हैं इसमें क्या दिया गया है उसके बाद उसको देखेंगे a पलस 1 क्या दिया गया है 1 होता है इसका अंसर अब आगे देख लिए इसमें इसमें भी वही बाते हैं A को मन लेंगे तो 1 प्लस B 1 प्लस B 1 हो जाएगा A into 1 क्या होगा A into 1 A हो जाएगा 150 में भी आप लो A को A प्लस B जो है उसमें multiply करेंगे तो A A होगा और A प्लस B को A से multiply करेंगे तो A A और A B प्लस में A B तो A A मतलब A हुआ A प्लस A B A प्लस A B और फिर A को मन लेंगे तो A और 1 प्लस B होगा 1 प्लस B 1 होता है तो इसका अंसर A ही हो जाएगा वही बाते हैं इसमें सिर्फ सबसे पहले आप लोग को multiply करने होंगे उसका प्लस आपको इसके जैसे करने होंगे इसके जैसे 148 के जैसे तो आप लोग को अंसर मिल जाएगा यह होगा इसका अंसर